नमस्कार दोस्तों, रीट एग्जाम और शिक्षक ग्रेड सेकंड एग्जाम के लिए हम देख रहे थे शिक्षा मनोविज्ञान। चार टॉपिक कंप्लीट थे मित्रों और चौथा टॉपिक हमने कंप्लीट किया था शिक्षा मनोविज्ञान के अंदर समायोजन टॉपिक। मित्रों समायोजन की दो क्लासें ली थी और संपूर्ण जो क्लासें हैं शिक्षा मनोविज्ञान, जैसे हमने बाल विकास, अधिगम और समायोजन, इसके साथ अभिप्रेरणा, ये टॉपिक देख लिए। प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां पर एक एक टॉपिक की आपको क्लासें मिल जाएगी और जैसे ही टॉपिक कंप्लीट होता है वैसे ही हम लेकर आते हैं प्रश्न उत्तर। तो आज हम देखने वाले हैं समायोजन से रिलेटेड टॉप पचपन महत्वपूर्ण प्रश्न। हर एक प्रश्न आपकी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट है और यहां तक कि फर्स्ट ग्रेड, सेकंड ग्रेड और थर्ड ग्रेड एग्जाम में जो पहले आए हुए क्वेश्चन है वो सम्मिलित इनके अंदर किए गए हैं। तो अंत तक मेरे साथ बने रहें। एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो भी नए साथी है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो मित्रों आज हम बात करेंगे समायोजन के प्रश्न उत्तरों की बात। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है मित्रों, देखिए क्या कहा है। पहला क्वेश्चन कह रहा है किशोरों को निर्णय लेने का कोई अनुभव नहीं होता है, यह कथन किसका है? सिम्पसन, जोन्स, स्किनर या वेलेंटाइन? किसने कहा था कि किशोरों को निर्णय लेने का कोई अनुभव नहीं होता है? यह कहा था स्किनर ने मित्रों। किसने कहा था? स्किनर ने कहा था कि किशोरों को निर्णय लेने का कोई अनुभव है जो नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दो है, समायोजन नहीं कर पाने का कारण कुंठा, तनाव, द्वंद्व या उपर्युक्त सभी। कोई भी बालक है जो समायोजन नहीं कर पाता है, कुंठा भी है, तनाव भी है, द्वंद्व भी है, हमने देखे थे, ये तीनों कारण है, उपर्युक्त सभी। डी ऑप्शन यहां पे रहेगा आपका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, दमन वह प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपनी चेतना से उन विचारों तथा आवेगों को हटा देता है जो चिंता को उत्तेजित करते हैं। यह कथन किसका है? बर्नार्ड का है, फ्राइड का है, विलियम जोन्स का है या मैकडूगल का है? फर्स्ट ग्रेड में आया हुआ क्वेश्चन है ये। दमन वह प्रक्रिया है जिसमें व्यक्ति अपनी चेतना से उन विचारों तथा आवेगों को हटा देता है जो चिंता को उत्तेजित करते हैं। दमन के बारे में बताया गया, कल ही कल जो क्लास हुई थी उसमें हमने देखे थे दमन के लक्षण। तो ये कथन किसका है? फ्राइड का मित्रों। किसका कथन है ये? फ्राइड का कथन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार में चलिए, कुसमायोजित बालक है, प्रसन्नचित होता है कुसमायोजित, पढ़ने वाला पढ़ने में तीव्र होता है, पूर्ण स्वस्थ होता है या तनाव युक्त होता है? कुसमायोजित बालक तनाव युक्त होता है मित्रों। क्या होता है? तनाव युक्त। डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, शिक्षक के कुसमायोजन को प्रकट करने वाला उदाहरण। एक शिक्षक है वो कुसमायोजित है, तो कौन सा उदाहरण है इसमें? पहला देखिए, शिक्षक द्वारा मित्रों में दोष निकालना, दूसरा है आत्मविश्वास में कमी, तीसरा है छात्रों के साथ क्रूर व्यवहार करना, उपयुक्त सभी। देखिए मित्रों, जो ये तीन उदाहरण दिए हैं आपको यहां पर, ये तीनों के तीनों एक शिक्षक के कुसमायोजन के उदाहरण है दोस्तों। तो उपयुक्त सभी, डी ऑप्शन आपका यहां पे रहेगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छह देखिए, व्यक्तित्व समायोजन की प्रत्यक्ष विधि बतानी है। कल जो हमने विधियां पढ़ी थी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष विधियां, तो इनमें से प्रत्यक्ष कौन सी है? प्रतिगमन, शोधन, बाधा निराकरण या प्रक्षेपण। इनमें से जो प्रत्यक्ष विधि है वो आपको बतानी है, कौन सी है इनमें से प्रत्यक्ष? इनमें से आपकी प्रत्यक्ष है बाधा निराकरण। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। मित्रों, जो हम प्रत्यक्ष विधियां पढ़ रहे थे, चार प्रत्यक्ष विधियां आपको मैंने बताई थी, इंपॉर्टेंट है चारों, वापस बता दूं। पहली थी बाधा निराकरण, दूसरी थी कार्य विधि में परिवर्तन या जिसको हम ये बोल सकते हैं अन्य उपाय का खोज, तीसरी थी लक्ष्य का प्रतिस्थापन और चौथी थी विरोधी तथ्यों में से व्याख्या के निर्णय लेना। दोस्तों आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सात की ओर। निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने इस बात पर जोर दिया कि कुसमायोजन में अचेतन मन महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है? तो यानी कुसमायोजित जो बालक है वहां पर अचेतन मन कार्य करता है, इस पर बल किसने दिया था? किसने दिया था? इमिल क्रेपेलिन ने, सिगमंड फ्रायड ने, अब्राहिम मेस्लो ने या कार्ल रोजर्स ने? किसने दिया था? फ्रायड ने, सिगमंड फ्रायड ने। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, निम्न में से कौन सा कुसमायोजन का सामाजिक कारण नहीं है? तो जो सामाजिक कारण हमने पढ़े कुसमायोजन के, कौन सा है जो कुसमायोजन का सामाजिक कारण है आपका नहीं है? देखिए, समाज में प्रचलित अन्याय, निर्योग्यता, विद्यालय का दोषपूर्ण सामाजिक वातावरण, सांप्रदायिक तनाव। अब यहां पे ये चार बताए ना आपको, यहां पे देखिए समाज से जुड़े हुए, पहला समाज से जुड़ा हुआ है, दूसरा नहीं जुड़ा हुआ है, तीसरा समाज है, देखिए सामाजिक वातावरण और सांप्रदायिक तनाव कहां पे होता है? समाज में। लेकिन दूसरा है जो समाज से नहीं जुड़ा है, मतलब ये कुसमायोजन का सामाजिक कारण नहीं है। ऑप्शन दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, कुसमायोजन से तात्पर्य है। कुसमायोजन का मतलब क्या होता है? पहला देखिए, बालक और उसके वातावरण में असंतुलन कुसमायोजन का कारण है ये। स्वार्थी व असामाजिक होना भी एक कुसमायोजित बालक का लक्षण है। संवेगात्मक असंतुलन, संवेगों का असंतुलन भी कुसमायोजन का लक्षण है। तो तीनों के तीनों है कुसमायोजित के लक्षण है। उपयुक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन है जो आपका यहाँ पे क्या रहेगा, सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, एक शिक्षक के कुसमायोजित होने का कारण है, ये क्वेश्चन अलग एग्जाम में आया हुआ है, पहले हमने देखा था वो अलग में आया हुआ था। आरपीएससी स्कूल लेक्चरर एग्जाम हुई थी 2011 में, उस समय आया था ये क्वेश्चन। बताइए, सुखद पारिवारिक जीवन, पूर्व के सुखद अनुभव, व्यवसाय से संबंध नहीं होना, राजनीति में अस्वाभाविक लिप्तता। पूछा क्या है कि एक शिक्षक के कुसमायोजित होने का कारण चौथा देखिए, राजनीति में अस्वाभाविक लिप्तता, ये एक शिक्षक के लिए कुसमायोजित होने का कारण है। तो ऑप्शन नंबर चार आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, एक व्यक्ति में एक समय पर दो विपरीत इच्छाओं का होना क्या कहलाता है? कल हमने पढ़ा था, द्वंद्व है, कुंठा है, चिंता है, दबाव है। एक व्यक्ति है जिसके सामने दो विपरीत इच्छाएं, तो इसको क्या कहेंगे हम? द्वंद्व कहेंगे। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, बारह नंबर, निम्न में से कौन सा मनोरंज कौन सी मनोरचनाएं कुंठा व अंतर्द्वंद्व कम करती है? कुंठा को और अंतर्द्वंद्व है, इनको कौन सी मनोरचनाएं कम करती है? दमन, समन, प्रतिगमन, उपयुक्त सभी। दमन, समन और प्रतिगमन, ये तीनों की तीनों है जी जो आपके कुंठा और द्वंद्व को कम करती है। उपयुक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लक्ष्य निर्देशित व्यवहार में बाधा आना कहलाता है। आप एक लक्ष्य निर्देशित व्यवहार कर रहे हैं और उसमें आपके बाधा आ गई है, इसको क्या कहेंगे? संवेग कहेंगे, अभिप्रेरण कहेंगे, कुंठा कहेंगे या आक्रामकता कहेंगे? आप लक्ष्य के जिस लक्ष्य में लगे हुए हैं और बीच में बाधा आ रही है, मतलब कुंठा उत्पन्न हो रही है, क्या कहेंगे इसको? कुंठा कहेंगे। ऑप्शन तीन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, निम्नलिखित में से भगनासा का कौन सा कारण नहीं है? भगनासा का कौन सा कारण नहीं है? विरोधी उद्देश्य, विरोधी इच्छाएं, नैतिक आदर्श, सफलता। पूछा क्या है? भगनासा का कारण नहीं है। कौन सा नहीं है? सफलता भगनासा का कारण नहीं होती है। ऑप्शन चार सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कुंठा उत्पन्न होने का आंतरिक कारक है? कुंठा उत्पन्न होने का आंतरिक कारक इनमें से आर्थिक कारक, शारीरिक असामान्यता, जल व विद्युत का अभाव, सामाजिक कारक। तो कुंठा उत्पन्न होने का आंतरिक कारक है आपका सामाजिक असामान्यता। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, अच्छा क्वेश्चन है, देखिए, अपने आप को यह समझाना कि मैं अपने पड़ोसी से ज्यादा भाग्यशाली हूं, किस प्रकार की रक्षा युक्ति है ये?
क्या कहना है कि खुद को यह समझाना कि जो पड़ोसी है उससे ज्यादा भाग्यशाली मैं हूं। ये किस प्रकार की रक्षा युक्ति है? प्रत्यावर्तन है, सामाजिक तुलना है, प्रक्षेपण है या क्षतिपूर्ति है? अपनी भाग्यशालिता है उसको दूसरे के ऊपर लादना क्या है? प्रक्षेपण है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, रक्षा युक्तियों का प्रयोग सामान्यतः एक व्यक्ति मन से करता है। जो रक्षा युक्तियां हैं इनका कोई व्यक्ति है अचेतन या चेतन किस मन से है जो प्रयोग करता है मित्रों? किससे? अचेतन मन से। किससे करता है? अचेतन मन से। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अठारह आपकी स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम यह बताया कि व्यक्ति चिंताओं से बचने के लिए रक्षा युक्तियों का उपयोग करता है? जो व्यक्ति है वो चिंताओं से बचने के लिए रक्षा युक्तियों का प्रयोग करता है, यह सबसे पहले किसने बताया? बताइए मित्रों। फर्स्ट ग्रेड एग्जाम 2020 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। कार्ल जुंग ने, ब्राउन ने, सिगमंड फ्रायड ने या बोरिंग ने? किसने बताया था? सिगमंड फ्रायड ने। ऑप्शन तीन यहां पे रहेगा सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी रक्षात्मक युक्ति नहीं है? इनमें से रक्षात्मक युक्ति कौन सी नहीं है? 2017 सेकंड ग्रेड एग्जाम हुआ था, उसमें यह क्वेश्चन आया था। क्षतिपूर्ति, साहचर्य, तादात्म्य, औचित्य स्थापन। रक्षात्मक युक्ति देखिए, साहचर्य नहीं है आपकी, साहचर्य रक्षात्मक युक्ति नहीं है। ऑप्शन दो यहां पे रहेगा आपका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, एक विद्यार्थी जो परीक्षा में असफल हो जाता है वह परीक्षक को दोष देता है। परीक्षा में असफल हुआ है और दोष किसको दे रहा है? शिक्षक को, परीक्षक सॉरी परीक्षक को दोष दे रहा है। तो यहां पे रक्षा युक्ति कौन सी यूज कर रहा है? औचित्य सिद्ध करना, प्रक्षेपण, क्षतिपूर्ति, प्रतिक्रिया निर्माण। खुद की कमी परीक्षक पर डाल रहा है, मतलब प्रक्षेपण कर रहा है। क्या कर रहा है? प्रक्षेपण। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, बालक जो अपने विद्यालय में अच्छा कार्य नहीं करते प्राय अपने अध्यापकों की आलोचना करते हैं। समायोजन की यह यांत्रिकी कहलाती है। तो यहां पे देखिए, बालक खुद की जो कमी है, अच्छा कार्य नहीं कर रहा है और फिर क्या कर रहा है बाद में, वो क्या कर रहा है? अपने अध्यापकों की आलोचना कर रहा है। खुद की कमी अध्यापकों के ऊपर डाल रहा है। क्या कर रहा है? क्षतिपूर्ति, शोधन, औचित्य स्थापन या प्रक्षेपण? प्रक्षेपण कर रहा है। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस आपकी स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन सी रक्षात्मक प्रक्रिया नहीं है इनमें से?
साहचर्य, प्रतिगमन, प्रतिपूर्ति और उदात्तीकरण। ये 2016 स्कूल लेक्चरर एग्जाम के अंदर आया था 2016-17 में। तो बताइए इनमें से कौन से नहीं है मित्रों? यहां पे देखिए आपकी क्या साहचर्यता, ये रक्षात्मक प्रक्रिया है, युक्ति है, नहीं है मित्रों ये। बाकी प्रतिगमन, प्रतिपूर्ति, उदात्तीकरण, ये तीनों की तीनों रक्षात्मक प्रक्रियाएं हैं। ऑप्शन एक यहां पे रहेगा आपका सही दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, समायोजन करने वाले व्यक्ति का लक्षण है। जो व्यक्ति समायोजन करता है उसका लक्षण क्या होगा मित्रों? संतुलन, संतुष्टि व सुख, समाज के अन्य व्यक्तियों पर ध्यान और उपयुक्त सभी। समायोजन करने वाले व्यक्ति के तीनों लक्षण है, संतुलन भी होता है, संतुष्टि और उसमें सुख भी होता है, समाज के अन्य व्यक्तियों पर ध्यान भी उसका होता है। तो उपयुक्त सभी यहां पे आपका रहेगा डी ऑप्शन सही। कौन सा? D option. क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, व्यक्तित्व का कुसमायोजन प्रकट करता है क्या? आक्रमणकारी के रूप में, पलायनवादी प्रवृत्तियों में, झगड़ालू प्रवृत्तियों में, उपयुक्त सभी में। थर्ड ग्रेड में आया हुआ क्वेश्चन और तीनों के तीनों कुसमायोजन प्रकट करने वाले हैं मित्रों। उपयुक्त सभी, डी ऑप्शन यहां पे रहेगा आपका सही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब बालक अपनी असफलताओं के दोष को किसी दूसरे के ऊपर लादने की कोशिश करके अपने तनाव को कम करने का प्रयास करता है तो यह विधि क्या कहलाती है मित्रों? स्थानापन्न समायोजन, मानसिक मनोरचनाएं, रचनात्मक समायोजन या उपयुक्त सभी। स्थानापन्न समायोजन और रचनात्मक समायोजन, ये तो समायोजन के प्रकार हो गए। जबकि एक बालक है, खुद की असफलता है जो दूसरे के ऊपर लाद रहा है, ये क्या है मित्रों? मानसिक मनोरचनाएं। ऑप्शन बी आपका सही यहां पे रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 देखिए, निम्नांकित में से कुसमायोजित बालक है कौन सा है? पहला, साधारण सी बाधा उत्पन्न होने पर मानसिक संतुलन खो देता, ये कुसमायोजित है आपका। असामाजिक, स्वार्थी व सर्वथा दुखी होता है, वो भी कुसमायोजित है। परिवेश से अनुकूलन स्थापित करने में असमर्थ होता है, वो भी कुसमायोजित होता है। तीनों के तीनों कुसमायोजित बालक है, तो उपयुक्त सभी आपका डी ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 आपकी स्क्रीन पे, बाह्य विषय के गुणों को अपना लेने या दूसरे व्यक्ति के गुणों को अपने व्यक्तित्व में ग्रहण कर लेना कहलाता है, प्रक्षेपण कहलाता है, तादात्म्य कहलाता है, निर्भरता है या कोई नहीं। कल ही क्लास में बताया था मैंने अच्छे अच्छे उदाहरण देकर।
तो बाह्य विषय के गुणों को अपना अपना लेने वाला या दूसरे व्यक्ति के गुणों को, दूसरे व्यक्ति का व्यक्तित्व है उसको अपना व्यक्तित्व समझना, मतलब तादाद में। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, अट्ठाईस नंबर है, भगनासा उस आवश्यकता की पूर्ति या लक्ष्य की प्राप्ति में अवरुद्ध होने या निष्फल होने की भावना है जिसे व्यक्ति महत्वपूर्ण समझता है। यह परिभाषा किसकी है? भगनासा की परिभाषा है ये, ध्यान से पढ़ लें इसको। गुड, कोलसेनिक, मोर्स व विंगो किसकी है ये? भगनासा उस आवश्यकता की पूर्ति या लक्ष्य की प्राप्ति में अवरुद्ध होने या निष्फल होने की भावना है जिसे व्यक्ति क्या समझता है उस सफलता को महत्वपूर्ण, जिस आवश्यकता को महत्वपूर्ण समझता है उसमें अवरुद्ध या निष्फल हो, इसको भगनासा कहते हैं। यह कहा था कोलसेनिक ने। आपका ऑप्शन बी यहां पे रहेगा सही। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, तनाव का अर्थ है संतुलन के नष्ट होने की सामान्य भावना और परिस्थिति के किसी अत्यधिक संकटपूर्ण कारक का सामना करने के लिए व्यवहार में परिवर्तित करने की तत्परता है। यह कथन किसका है? तनाव के बारे में ऐसा किसने कहा था? गेट्स व अन्य ने, ड्रेवर, गुड या कोलसेनिक ने? यह कहा था ड्रेवर ने। किसने कहा था? ड्रेवर ने। B option third grade exam में आया हुआ क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, संघर्ष का अर्थ है विरोध और विपरीत इच्छाओं में तनाव के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होने वाली कष्टदायक संवेगात्मक दशा। यह किसका कथन है? जो भी इंपॉर्टेंट कथन है उनके भी क्वेश्चन एग्जामों में आए हुए हैं, वो आपके सामने रख रहा हूं। यूपी टेट के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है और इसका डगलस व Holland, Kolsenick, Crow and Crow, Gates व अन्य किसने कहा था? डगलस व होलैंड ने कहा था। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस, दीवा स्वप्न देखने वाला पर्सन रहता है किससे? कल्पनाशीलता से, तर्क से, नियंत्रण से या कोई नहीं? दीवा स्वप्न देखने वाला पर्सन किससे रहता है? कल्पनाशीलता से मित्रों। ए ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपकी स्क्रीन है, किशोरों में द्वंद्व उभरने का प्रमुख कारण है। किशोरों के अंदर द्वंद्व उभर रहा है तो इसका प्रमुख कारण क्या है? समायोजन का अभाव है, निराशा है, पीढ़ियों का अंतर है या अवसरों की प्रतिकूलता है। द्वंद्व, संघर्ष, संघर्ष उभरने का मुख्य कारण होता है अवसरों की प्रतिकूलता। क्या होता है? अवसरों की प्रतिकूलता। डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, एक स्कूल से भागने वाले बालक के अध्ययन की सर्वाधिक उपयोगी उपयोगी विधि है। एक बालक है जो स्कूल से भागता है तो उसके लिए सर्वाधिक उपयोगी विधि कौन सी होगी?
प्रयोगात्मक विधि होगी, केस स्टडी होगी, प्रश्नावली विधि होगी या सर्वेक्षण विधि होगी। कौन सी होगी? केस स्टडी। बी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस आपकी स्क्रीन पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी बता रहा हूं। देखिए, समायोजन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा प्राणी अपनी आवश्यकताओं और इन आवश्यकताओं की पूर्ति को प्रभावित करने वाली परिस्थितियों में संतुलन रखता है। तो ये समायोजन की ये परिभाषा किसने दी? बोरिंग, लेंगफेल्ड व वेल्ड ने, गेट्स व अन्य ने, क्रो व क्रो ने, फ्रोबेल ने। ये परिभाषा दी थी बोरिंग, लेंगफेल्ड व वेल्ड ने दोस्तों। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, छात्रों को अपना अधिकतम विकास करने में सहायता देने के लिए आवश्यकता पड़ती है। छात्रों को अपना अधिकतम विकास करने में सहायता देने के लिए आवश्यकता किसकी पड़ती है? निर्देशन की, परामर्श की, समायोजन की या कोई नहीं? अधिकतम विकास करने में किसकी? परामर्श की आवश्यकता पड़ती है। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, समायोजन की प्रक्रिया स्तर, गतिशील, स्थानापन्न या कोई नहीं? कैसी होती है समायोजन की प्रक्रिया? बताया था अच्छी तरह, गतिशील होती है। बी ऑप्शन सही रहेगा। TET exam Rajasthan R TET exam आया हुआ है 2011 में। नेक्स्ट, समायोजन दूषित होता है। समायोजन दूषित होता है किससे? संघर्ष से, कुंठा से, उपयुक्त दोनों से या धन से? समायोजन यानी कि समायोजन दूषित यानी कुसमायोजित किससे? संघर्ष से होता है, कुंठा से होता है, उपयुक्त दोनों से। सी ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है आपकी स्क्रीन पे। एक बालक नवीन पुस्तक चाहता है, लेकिन माता-पिता अपनी कमजोर आर्थिक स्थिति के कारण पुस्तक दिलाने में असमर्थ है। बालक अपनी फटी पुरानी पुस्तक से ही संतोष अनुभव करता है और शांत व प्रसन्न रहता है। ये किसका उदाहरण है? समायोजन का, अधिगम का, प्रेरक का या कोई नहीं? ये समायोजन का उदाहरण है मित्रों। अगर उसको नई पुस्तक नहीं मिल रही है तो वो फटी पुरानी पुस्तक से ही अपने आप को संतोषी कर रहा है, समायोजित है वो। ए ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, समायोजन के प्रकार है स्थानापन्न समायोजन, मानसिक मनोरचनाएं, रचनात्मक समायोजन। यहां पर आपको पूछा गया समायोजन के प्रकार, ये तीनों समायोजन के प्रकार है, उपयुक्त सभी। डी ऑप्शन आपका यहां पे रहेगा सही। क्वेश्चन नंबर चालीस है, समायोजन की विधियां प्रतिगमन, प्रक्षेपण, उदात्तीकरण, उपयुक्त सभी, अप्रत्यक्ष विधियां हैं सभी की सभी। ये क्या आपकी अप्रत्यक्ष विधियां हैं, प्रतिगमन, प्रक्षेपण, उदात्तीकरण। डी ऑप्शन उपयुक्त सभी आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरक्षा प्रक्रिया है।
चेतन व्यवहार, न्याय संगत व तार्किक, प्रत्यक्ष विधि, व्यक्तित्व का रक्षा कवच। यहां पे पूछा जो प्रतिरक्षा होती है वो क्या है? वो व्यक्तित्व का रक्षा कवच होती है। डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस, एक विकलांग बालक अत्यधिक परिश्रम करके कक्षा में प्रथम आने का प्रयास करता है, इसे किस प्रतिरक्षण प्रणाली में आप रखेंगे मित्रों? पुष्टिकरण, प्रक्षेपण, प्रतिगमन, क्षतिपूर्ति। मित्रों एक विकलांग बालक है, एक सती है, जैसे कि जो ओछे कद यानी हाइट में कम होती है वो लड़की ऊंचे हील्स वाले सैंडल पहनकर अपने आप को समायोजित करती है, उसी प्रकार ये विकलांग बालक है जो कक्षा में प्रथम आकर अपने आप को समायोजित कर रहा है, मतलब क्या कर रहा है? क्षतिपूर्ति कर रहा है। ऑप्शन डी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर देखिए तैंतालीस, रक्षा तंत्र बहुत सहायता करता है किसमें? हिंसा से निपटने में, दबाव से निपटने में, थकान से निपटने में, अजनबियों से निपटने में। रक्षा तंत्र है आपका, ये दबाव से निपटने में सहायता करता है। किससे? दबाव से। बी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए, शारीरिक निर्योग्यता वाले व्यक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति तंत्र सबसे संतोषजनक होगी? शारीरिक निर्योग्यता यानी विकलांग बालक की बात कर रहे हैं यहाँ पे, उसके लिए कौन सी युक्ति है जो सबसे संतोषजनक होगी? तादात्मीकरण होगी, विवेकीकरण होगी, अतिकल्पना होगी या इनमें से कोई नहीं? कौन सी होगी? आरटेट एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, अतिकल्पना। सी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, कुछ लोगों का कहना है कि जब बालकों को गुस्सा आता है तो वह खेलने के लिए चले जाते हैं, जब तक पहले से अच्छा महसूस नहीं करते हैं उनके व्यवहार में निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरक्षा तंत्र प्रतिलक्षित है मित्रों? प्रक्षेपण है, विस्थापन है, प्रतिक्रिया निर्माण है या उदात्तीकरण है? अब देखिए मित्रों, बालकों को गुस्सा आया है तो वो क्या करने चले गए? खेलने। अपना गुस्सा खेल की तरफ विस्थापित कर दिया, विस्थापन का उदाहरण है। ऑप्शन बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भगनासा का सबसे बड़ा आंतरिक कारण क्या है? असंगत आवश्यकताएं हैं, मानसिक संघर्ष है, परिस्थिति है या नैतिक आदर्श है? भगनासा का सबसे बड़ा आंतरिक कारण क्या होता है? मानसिक संघर्ष होता है। बी ऑप्शन आपका सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सेकंड ग्रेड में आया हुआ क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, निम्न निम्नलिखित में से कौन सा मेल सही नहीं है?
पहला, अंतर्मुखी, स्वयं अपने में रहने वाला अंतर्मुखी होता है। प्रक्षेपण, अपनी गलती दूसरों पर डालना, बालक का शिक्षक पर गलती डालना, खुद की कमी दूसरों पर डालना। युक्तिकरण, अपना गुस्सा दूसरों पर उतारना, गलत है ये। प्रतिगमन, पुरानी आदतों में लौटना। प्रतिगमन यानी कि आठ साल का बच्चा है जो छोटे भाई की तरह, जो दो या तीन साल का है, घुटनों के बल चलता है वो दोस्तों। तो यहाँ पे ये तीन है, सी ऑप्शन आपका है जो यहाँ पे सही मेल नहीं कर रहा, सी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, किसी व्यक्ति द्वारा अपना अस्तित्व भुलाकर किसी दूसरे व्यक्ति के गुणों या अवगुणों का अनुकरण करना क्या कहलाता है? प्रतिगमन, दमन, प्रक्षेपण, तादात्म्यीकरण। किसी व्यक्ति द्वारा अपना अस्तित्व तो भुला दिया गया है और कोई दूसरा व्यक्ति है जिसके गुण और अवगुण, गुण भी साथ अवगुण भी साथ ले रहा है मित्रों, वो होगा आपका तादात्म्यीकरण। डी ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। गणित सेकंड ग्रेड एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट, जब व्यक्ति असफलता, दुख, पीड़ा को बलपूर्वक भूलने का प्रयास करता है, दुख पीड़ा को बलपूर्वक भूलने का प्रयास किसमें आएगा? प्रतिगमन, तादात्म्यीकरण, प्रक्षेपण या दमन? दमन में आएगा। डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचास, समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना है ताकि संतुष्ट किया जा सके दूसरों को, प्रेरकों को, उद्देश्यों को या आवश्यकताओं को, आवश्यकताओं को संतुष्ट किया जा सके। डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन में चलते हैं। एक छोटे कद की लड़की ऊंची एड़ी के जूते पहनकर लंबी दिखना चाहती है, उस, उसने निम्न में से किस रक्षा युक्ति का प्रयोग किया है? विकलांग बालक वाला हमने देखा था ना, कक्षा में प्रथम आकर प्रयास करता है, वही यहां पर है। क्या? क्षतिपूर्ति, औचित्य स्थापन, दमन या उत्क्रमण? क्या है? क्षतिपूर्ति कर रही है। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से कौन सा तरीका प्रत्येक समायोजन का है? प्रक्षेपण, दमन, प्रतिगमन, लक्ष्यों का प्रतिस्थापन। यहां पे पूछा है प्रत्येक समायोजन का तरीका, तो प्रत्येक चार विधियों में से यहां पे है आपका लक्ष्यों का प्रतिस्थापन, डी ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन, एक बालक जो पढ़ने में कमजोर है, अपनी असफलता के कारण अध्यापक का पक्षपात बरताता है, वह निम्न में से किस रक्षा युक्ति का प्रयोग कर रहा है मित्रों? अंग्रेजी के अंदर सेकंड ग्रेड एग्जाम का ये क्वेश्चन है। किसका कर रहा है? उत्क्रमण, रचना, प्रक्षेपण, दमन या क्षतिपूर्ति? किसका प्रयोग कर रहा है वो? प्रक्षेपण का। अपनी कमी अध्यापक पर डाल रहा है। बी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौपन, दीवा स्वपन किसकी एक सामान्य समस्या है?
दिवा स्वप्न किसकी एक सामान्य समस्या? बहिर्मुखी बालक, अपराधी बालक, रचनात्मक बालक या प्रतिभाशाली बालक? दिवा स्वप्न सामान्य समस्या अपराधी बालक की होती है। बी ऑप्शन सही रहेगा। तो कैसे लगे आज की क्लास के ये क्वेश्चन आपको? जल्दी से कमेंट करें सभी साथी, कमेंट करके बताएं मेरे को आज की क्लास समायोजन के ये महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर आपको कैसे लगे। अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है मित्रों तो लाइक, शेयर और जो भी मेरे नए साथी जो पहली बार हमारी क्लास अटेंड कर रहे हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और साथ में बहुत सारे साथियों के मैसेज आते रहते हैं कि सर आपकी क्लास का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है, तो मित्रों जो भी जिस भी साथी को नोटिफिकेशन प्राप्त नहीं हो रहा है वो बेल आइकन है, सब्सक्राइब का बटन दबाते ही बेल आइकन आएगा, उसमें ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।